Hello friends, welcome to swingtrade. Friends, अभी हम जैसे कि एक लास्ट, अभी एक लास्ट वीडियो मैंने पोस्ट किया था जो कि बिगनर का एक पोर्टफोलियो था 2 लाख का, उसका बेस पे उन्होंने जो स्टॉक सिलेक्शन किया था, मुझे ऐसा लगता है कि उन्होंने न्यूज़ वगैरह देख के स्टॉक सिलेक्शन किया था, या तो फिर किसी ने कुछ बोला होगा तभी उन्होंने स्टॉक सिलेक्शन किया है। मैं ये चाहता हूँ मेरा सब्सक्राइबर जो भी है, मेरा इस चैनल पे जो भी सब्सक्राइबर है उनको कुछ भी लॉस नहीं होना चाहिए। स्टॉक सिलेक्शन ऐसा करे आपको बिल्कुल लॉस नहीं होना चाहिए, आप स्टॉक बिंदासली होल्ड कर सकते हैं। मेरा मोटो वही है, इसी हिसाब से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कैसे कि आप कौन सा स्टॉक को सिलेक्शन करेंगे जैसे कि आपको बिल्कुल भी लॉस नहीं होगा। हाँ, ऐसा हो सकता है 100 स्टॉक में से कोई एक स्टॉक गलत निकल जाए, क्योंकि उसको कोई कुछ नहीं बोल सकता है। जहाँ पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस की इशू होता है वहाँ पे कोई कुछ नहीं कर सकता है, ठीक है। लेकिन हमारा हाथ में जो चीज़ है उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, मेरा कहने का मतलब वही है। उनका जो पोर्टफोलियो था, उनका पोर्टफोलियो रिव्यू यहाँ पे मैंने किया हुआ है, जाके आप ज़रूर देख लीजिए। अगर आप न्यू कमर्स है, मतलब अगर स्टॉक मार्केट में आप पहली बार इन्वेस्ट कर रहे हैं कुछ सालों से, 1-2 साल से, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि उनका पोर्टफोलियो में कैसा मिस्टेक है जो कि आपको नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, ताकि आपका जो, जो आपका कमाया हुआ मतलब पैसे हैं वो बर्बाद हो जाएगा। क्योंकि ऐसा अगर आप बनाएंगे ना पोर्टफोलियो, मतलब बर्बाद वाली पोर्टफोलियो, इसमें कोई मतलब आपको रिटर्न नहीं मिलने वाला है, ठीक है। हमेशा कैसे स्टॉक सिलेक्शन करना चाहिए उसके बारे में अभी ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। और मेरा ये जो चैनल है, मेरा ये चैनल पे मैं ज़्यादातर बात करता हूँ swing trade के लिए। जो swing trade के लिए मैं स्टॉक सिलेक्शन करता हूँ वो ओनली swing trade के लिए ही है, ठीक है। उसका पोर्टफोलियो का आप अलग से रखिए swing trade के लिए, और जहाँ पे लॉन्ग टर्म की हम बात करते हैं वो पोर्टफोलियो सेपरेट रखिए, ठीक है। swing trade का जो स्टॉक है उसको आप लॉन्ग टर्म के लिए लेके नहीं चल सकते हैं, मैं क्लियरली आप सबको बोल देता हूँ, ठीक है। जो भी swing trade के लिए आप स्टॉक सिलेक्शन किए हैं उसको आप swing trade जब टारगेट आ जाता है इमीडिएटली आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है। उस टाइम पे आपको लालच आ जाएगा कि नहीं मैं तो और ज़्यादा ऊपर जाएगा, टीवी में बता रहा है, यहाँ पे बता रहा है, वहाँ पे बता रहा है, वो सब नहीं सुनना है। जहाँ पे टारगेट प्राइस आपका आ गया, इमीडिएटली टारगेट प्राइस में प्रॉफिट बुकिंग करके आप निकल जाओ। swing trade है ये, ये कोई आपका लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का स्टॉक नहीं है, ये भी सोच के चलो, ठीक है। अभी चलिए वीडियो शुरू, वीडियो शुरू करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, अगर कोई मेरे इस चैनल पे नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करके आप जाके मेरे चैनल पे काफ़ी सारा वीडियो अभी है जो कि अभी करंट मार्केट प्राइस पे अवेलेबल है, जो कि हम एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं कि अच्छा सा गेन हमें आने वाला टाइम पे मिल सकता है। जैसे देखिए यहाँ पे अमर राजा बैटरी के मैंने बताया हुआ है, यहाँ पे एस्ट्राजेनेका के, ये सब करंट मार्केट प्राइस में बहुत एक अच्छा सा फेयर वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। ये सब स्टॉक को इमीडिएटली आप ले सकते हैं, लेकिन आईसीआईसीआई लोम्बार्ड को मत लीजिए क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हम कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हनीवेल है, एस्कॉर्ट को मत लीजिए, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हम कर चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे ये सब स्टॉक ऑलरेडी करंट मार्केट प्राइस से भाग चुका है कुछ स्टॉक और काफ़ी सारा स्टॉक अभी अच्छा वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, वो स्टॉक को जरूर आप अकोमुलेट कीजिए। जैसे कि मिसेस वेक्टर हुआ, यहाँ पे हीरो मोटोकॉर्प हुआ, ये वीडियो जरूर देखिए। वीडियो देखने के बाद में आपका फंडामेंटल स्ट्रांग होगा ताकि आप इमीडिएटली ले सकते हैं। नहीं तो ऐसा नहीं है कि वीडियो में मैंने बता दिया उसी बेसिस पर आप ले लेंगे, लेकिन उसका टारगेट प्राइस क्या होगा आपको पता नहीं चलेगा, और किस बेसिस पे लिए हुए हैं, उसका प्रॉफिट सही है कि नहीं है, आरओसी सही है कि नहीं, प्रमोटर प्लेस सही है कि नहीं, वो सारा चीज़ देख के आप लीजिए ताकि आपका सपोर्ट प्राइस क्या है, उसका रेजिस्टेंस क्या है, सारे चीज़ जब से सोच समझ के आप लेते हैं आपको Stock Market में लॉस होना का चांसेस ना के बराबर हो जाता है। मेरा कहने का मतलब वही है, ठीक है। चलिए अभी स्टार्ट करते हैं वीडियो। मैं आपको बताता हूँ कैसे हम स्टॉक सिलेक्शन करते हैं। मैं कैसे स्टॉक सिलेक्शन करता हूँ। यहाँ पे जो लास्ट पोर्टफोलियो हमने रिव्यू किया था जगदीश जी का, ये यहाँ पे ये भी कैपिटल उनका था, लेकिन ये swingtrade है, मतलब swingtrade पे आपको प्रॉफिट बुकिंग टाइम पे करना है, क्योंकि टाइम पे अगर आप प्रॉफिट बुकिंग नहीं करेंगे आपको लॉस हो जाएगा, ठीक है। आप हमेशा जीटी ऑर्डर सेट करके रखिए। <clears throat> अभी चलिए हम स्टार्ट करते हैं, आपको बताता हूँ कैसे मैं सिलेक्ट करता हूँ स्टॉक को। आप भी उस हिसाब से सिलेक्ट करके एक अच्छा सा अच्छा अच्छा स्टॉक में आप पोजीशन बना के अच्छा गेन ले सकते हैं, क्योंकि स्टॉक सिलेक्शन सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। अगर अच्छा सा स्टॉक में आप पोजीशन नहीं बनाए हैं तो फिर आप कभी भी फंस सकते हैं। उसका रीज़न क्या है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए, कोई भी स्टॉक आप सिलेक्ट करते हैं, screener डॉट इन में जाइए, आपको जो बताता है कि एन एस सी से जाके चेक करो, वो करो, उसमें बहुत सारा प्रॉब्लम होता है। तो आप यहाँ पे इजीली यहाँ पे जाके फ्री वर्जन यूज कर सकते हैं। यहाँ पे लॉगिन करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। आप जाएंगे यहाँ पे स्क्रीन में, टॉप में, उसके बाद में क्रिएट न्यू स्क्रीन करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आप लिखेंगे debt, debt to equity ratio. मैं जो करता हूँ मैं वही आपको बोलता हूँ। अगर आप बोलेंगे कि डेट फ्री कंपनी में लूँगा तो आप लीजिए। मैं 50% डेट से जो नीचे है तो उसको 0.5 ऐसे लिखते हैं एंड लिखते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट में आ जाते हैं। फिर उसके बाद में मैं आर ओ सी सिलेक्ट करता हूँ, जो कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है 15 के अबव अगर होता है तो उसी कंपनी में हम एंट्री करते हैं। नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट हम देखते हैं प्रमोटर प्लेज। यहाँ पे प्लेज लिखेंगे, प्लेज परसेंटेज आ जाएगा। तो यहाँ पे प्रमोटर प्लेज को मैं 10% से बिलो जो होता है तो उसी कंपनी में मैं एंटर, एंटर करता हूँ, ठीक है। प्रमोटर प्लेज जो है 10% से एबव नहीं होना चाहिए, बिलो 10% होना चाहिए, उस कंपनी में क्राइटेरिया सिलेक्ट करता हूँ। नेक्स्ट, नेक्स्ट फिर क्या देखता हूँ, मैं तो 1000 करोड़ मानता हूँ, लेकिन मेरे हिसाब से आप अभी थोड़ा सा जो अभी जो नया है तो उनको तो मैं ज़रूर बोलना चाहूँगा कि मिनिमम 2000 करोड़ का मार्केट कैप के ऊपर आप एंट्री कीजिए, क्योंकि वहाँ पे फॉल थोड़ा सा कम होता है। जहाँ पे 1000 करोड़ का मार्केट कैप रहेगा वहाँ पे थोड़ा सा फॉल भी ज़्यादा आता है, मतलब करेक्शन थोड़ा ज़्यादा आता है, ठीक है। उसके बाद में हम जो क्राइटेरिया देखेंगे, हम नेट प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे। कंपनी का ले नेट प्रॉफिट मार्जिन हम देखेंगे, ये 10% एबव हमें होना चाहिए। कंपनी अगर प्रॉफिट नहीं कमा रहा है वो कंपनी में हम फिर एंट्री क्यों लेंगे, इसे हम सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में रन दिस क्वेरी कर देंगे। करने के बाद में ये पूरा 201 कंपनी का डाटा निकल के आ गया, लेकिन इसमें हमें बैंकिंग स्टॉक नहीं रहेगा और फाइनेंस स्टॉक नहीं रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि उनका जो बिजनेस होता है डेट लेके वो फिर मतलब कर्जा लेके कस्टमर का जो फंड मतलब डिपॉजिट फंड है उन्हीं को ही वो इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ से तो उनके ऊपर डेट तो कम से कम तो रहता है। तो उस स्टॉक में हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे, उसका एक अलग सा मेथड है कैसे उसको सिलेक्शन करेंगे, उसका प्रॉफिट बेस पे सिलेक्शन करेंगे, वो अलग से मैं बताऊंगा, ठीक है। इसमें फाइनेंशियल स्टॉक नहीं है, जैसे कि बजाज फाइनेंस हुआ, एचडीएफसी हुआ, मतलब बैंकिंग फाइनेंस स्टॉक इसमें नहीं है। इसमें हमने जो क्राइटेरिया सिलेक्ट किया है वो ओनली कंपनीज के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे गए, उसके बाद में अगर आपको अच्छा कंपनी में पोजीशन बनाना है तो मार्केट कैप के हिसाब से, तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लीजिए मार्केट कैप के ऊपर में, ठीक है। जो भी सारे टॉप प्लेयर है, टॉप प्लेयर यहाँ पे ऊपर आपको मिल जाएगा फास्ट स्क्रीन में। फास्ट जो 25 कंपनी आएगा आपको, मतलब ये लार्ज कैप स्टॉक है, ठीक है। फास्ट 25 जो स्टॉक आपको मिल जाएगा, यहाँ पे 72,000 करोड़ तक का मार्केट कैप आ चुका है, जो फास्ट कंपनी फास्ट 25 स्टॉक है। इस हिसाब से आप सिलेक्शन कर सकते हैं, ये 25 स्टॉक ले सकते हैं। अगर आपको और भी स्टॉक चाहिए और भी लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्टॉक की कमी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में लीजिए, हमारा पेट्रोनेट भी हमने वीडियो बना के बताया हुआ है, आईजीएल का भी बताया हुआ है, यही सब स्टॉक को मैं बताता हूँ देख के ही, ठीक है। ऐसे ही सिलेक्शन करके बताता हूँ, ठीक है। तो उसके बाद में फिर नेक्स्ट पेज जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे 34,000 का मार्केट, मार्केट कैप है। नेक्स्ट तक आप लास्ट तक जा सकते हैं, ठीक है, लास्ट तक चलिए। इससे जाएंगे तो आपको टोटल, टोटल जो स्टॉक मिल रहा है 201, 201 कंपनी का स्टॉक मिल रहा है। तो यहाँ पे बहुत सारा स्टॉक है, तो ये स्टॉक को आप बिल्कुल अपना रेडर पे रख सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टॉक जो रेडर पे रखेंगे, मेरा कहने का मतलब है यहाँ पे फर्स्ट पेज में हम आ गए, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि आपके सामने ये फर्स्ट पेज का जो भी सारा स्टॉक आया, तो स्टॉक को तो हमने सिलेक्शन कर लिया, लेकिन बाय कब करना है, बाय करने का भी कभी टाइम है, वो टाइम भी बताऊंगा कैसे बाय करना है। ये सब स्टॉक को आप क्या करेंगे, यहाँ पे नोट करके रख लीजिए। नोट करके आप यहाँ पे आके अपना जो ट्रेडिंग व्यू है, ट्रेडिंग व्यू में यहाँ पे इंसर्ट कीजिए, ठीक है। यहाँ पे आके यहाँ पे इंसर्ट कीजिए, हर एक स्टॉक का इंसर्ट कर लीजिए। जैसे कि आपका टीसीएस हुआ, जैसे टीसीएस करेंगे, यहाँ पे प्लस मारेंगे, यहाँ पे एंट्री हो जाएगा, ठीक है। मेरा सब एंट्री है यहाँ पे इंसर्ट करके रखा हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पे नहीं दिखा रहा है अभी। आप ऐसे ही सब स्टॉक का, यहाँ पे हिंदुस्तान लीवर हुआ तो हिंदुस्तान लीवर को आप यहाँ से एंटर करके रख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही करके रख देंगे। तो ऐसे करके रखने से क्या फ़ायदा होगा, आपको डेली आके एक बार ऐसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करके वैसे ही आप डाउन करते देखते चलेंगे, तो आपको मिल जाएगा कि कौन सा 200 डे मूविंग एवरेज के पास में चल रहा है, कौन सा स्टॉक कहाँ पे चल रहा है, वो आपको आइडिया मिल जाएगा। तो उसी बेसिस पे आप सिलेक्शन कर सकते हैं। मैं जैसे स्टॉक सिलेक्शन करता हूँ इसी बेसिस पे स्टॉक सिलेक्शन करता हूँ, और बाकी सारा और भी क्राइटेरिया होता है तो वो सब चार्ट पैटर्न देख के आपको भी पता चल जाएगा। लेकिन आप जब जब शुरुआत है, शुरुआत आप ऐसे ही देख सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही आप डाउन डाउन करके, डाउन कर्सर करके देख सकते हैं, ठीक है। जैसे कि 200 डे मूविंग एवरेज आया, उसी टाइम पे आप बाई कर लेंगे, सपोर्ट के पास में बाई कर लेंगे, उसके बाद में सेल कर देंगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल दे दिया, ये आपका हो गया। <clears throat> ये आपका जो 200 स्टॉक आ गया, यहाँ पे सिलेक्शन हो गया दो टू हंड्रेड वन स्टॉक, यहाँ पे आप 201 स्टॉक को एंट्री करके रख लेंगे, तो उस हिसाब से आप सिलेक्शन कर सकते हैं। सेकंड फिर रहा क्या, सेकंड जो आप अगर फाइनेंस स्टॉक लेना है तो यहाँ पे जाके बजाज फाइनेंस यहाँ पे नोट कर लेंगे, ठीक है। बजाज फाइनेंस नोट करने के बाद में यहाँ पे नीचे आपको फाइनेंस स्टॉक का पूरा दिखाएगा, यहाँ पे सेक्टर फाइनेंस के ऊपर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद में पूरा फाइनेंशियल स्टॉक यहाँ पे आ गया, ठीक है। आने के बाद में जो टॉप प्लेयर है तो यहाँ पे मार्केट कैप के हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। जो सारे मार्केट कैप के हिसाब से यहाँ पे टॉप जो टॉप लीडर है, लीडर को अपना पोर्टफोलियो में ले लीजिए, ठीक है। जो लीडर है जिसका प्रॉफिट भी अच्छा आ रहा होगा, तो इस हिसाब से मार्केट तो सिलेक्ट कर लिए। उसके बाद में प्रॉफिट देख लीजिए, लास्ट जो नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट कितना आ रहा है, तो नेट प्रॉफिट जिसका अच्छा है तो उसी बेसिस पे आप टेन ट्वेंटी stocks ले सकते हैं, ठीक है। फास्ट जो ट्वेंटी stocks है, फास्ट ट्वेंटी स्टॉक तक आप ले लीजिए, ठीक है। उसके बाद में फिर छोड़ दीजिए, कोई लेने की जरूरत नहीं। इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस, यहाँ पे पीएनबी हाउसिंग तक ले लीजिए, ठीक है। ये सब प्रॉफिटेबल है, तो इस हिसाब से ट्वेंटी फाइव स्टॉक निकल के आया। पहला ट्वेंटी फाइव स्टॉक को सिलेक्ट कर लीजिए, ये आपका फाइनेंस कंपनी के लिए हो गया, जिसमें बजाज फाइनेंस है, मुथूट फाइनेंस है, बजाज फिनसर्व है, बजाज होल्डिंग है, मन्नापुरम है, हुडको है, H D F C M C है, ये सही सारा स्टॉक है, एच डी एफ सी है, ठीक है। तो हिसाब से आपने ये फाइनेंस कंपनी का भी सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे श्रीराम सिटी यूनियन है, मोतीलाल ओसवाल है, पीएनबी हाउसिंग है, आईआईएफएल फाइनेंस है, आपका फाइनेंस कंपनी भी सिलेक्ट हो गया। जहाँ पे आपको बैंकिंग स्टॉक लेना है तो यहाँ पे एचडीएफसी बैंक आप सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। एचडीएफसी बैंक सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे जब सेक्टर में आएंगे, सेक्टर में आपको बताएगा बैंक, बैंक सेक्टर, उसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारा बैंकिंग स्टॉक का भी दिखा दिया, तो यहाँ से बैंकिंग स्टॉक आप ले सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी 25 फास्ट जो 25 बैंक है जहाँ पे प्रॉफिट है, लॉस मेकिंग बैंक को आप मत लीजिए, ठीक है। जहाँ पे प्रॉफिट आपको आ रहा है, प्रॉफिटेबल जो जो बैंक में है तो उसी बैंक को आप कंसिडर कर लीजिए, अपना अपना लिस्ट में, वॉच लिस्ट में आप डाल के रख लीजिए, ठीक है। इधर से 25 आपने ले लिया फाइनेंस में से और बैंकिंग में से 25 ले लिया, आपका 50 स्टॉक यहाँ से हो गया और उधर से 200 स्टॉक हो गया, टोटल 250 स्टॉक आपका हो गया। तो यहाँ पे आपने सिलेक्ट करके रख लिए। रखने के बाद में डेली ऐसे ही आप चेक करते जाइए, आपका जब 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ जाएगा या तो फिर आपका सपोर्ट प्राइस के पास में आ जाएगा, उसी टाइम पे आप बाय करके चल सकते हैं। ये जो कि स्टॉक क्राइटेरिया है, अगर ऐसा स्टॉक आप सिलेक्ट करेंगे आपको लॉस होने का चांसेस बहुत कम है। और कहाँ पे बाय करना है वो पहला पॉइंट होता है, कहाँ पे बाय करना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए बजाज फाइनेंस का एक चार्ट में निकालता हूँ, आपको बताता हूँ कहाँ पे बजाज फिनसर्व का, ठीक है। बजाज फिनसर्व का हम देख लेते हैं कहाँ पे हमें बाय करना। हमेशा मैं वही एक ही चीज़ बताता हूँ कि हमेशा जब हम बाय करेंगे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में ही बाय करेंगे, ठीक है। जब 200 डे मूविंग एवरेज के बारे में हम बात कर रहे हैं, हमेशा मैं 200 डे मूविंग एवरेज के बारे में ही बात करता हूँ।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आया नहीं है, तो हमने अभी बाय करके नहीं चले हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे हमने सपोज पहला आप बताएंगे कि यहाँ पे तो 200 डे मूविंग एवरेज है, यहाँ पे तो आप बाय कर लिए होते, उसके बाद में कोरोना हो गया, फॉल हो गया, तो ठीक है, ये केस में हम मान सकते हैं कोरोना हुआ है, फॉल हुआ है, उसकी वजह से हम यहाँ पे काफ़ी दिन तक अटक अटक गए। लेकिन अटक गए तो क्या लॉस में थोड़ी सेल कर रहे हैं, ग्रेट कंपनी को लॉस में क्यों सेल करेंगे, तो ठीक है। यहाँ पे अगर 335 डेज तक होल्ड करके चलते हैं ऑल टाइम हाई तक भी, फिर भी 340 डेज में हमें 20% का गेन मिलता है, ठीक है, और कोरोना जहाँ पे हुआ है उसके बावजूद भी, ठीक है। ये पहला एग्जाम्पल है। सेकेंड एग्जाम्पल देखिए, हम swingtrade की ओनली बात कर रहे हैं, जो लॉन्ग टर्म Investor है उनका तो छोड़ दीजिए, ठीक है। यहाँ पे उनको तो बाय बाय एंड डिप्स करना है। तो यहाँ पे अगर किसी ने एंट्री लिया है 2019 में जुलाई में 200 मूविंग एवरेज के पास में आ गया, बाय कर लिया, हम क्या बोलते हैं, जहाँ पे ऑल टाइम हाई के पास चला जाएगा सेल कर देंगे। यहाँ पे कितना परसेंटेज गेन मिला है, 63 डेज 25% का गेन मिला है, ठीक है। हम हमेशा 200 डे मूविंग एवरेज का ही बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर किसने बाय किया होगा, यहाँ पे एंट्री लिया, फिर ऑल टाइम हाई के पास में चला जाएगा, फिर उसके बाद में हम सेल कर देंगे। तो यहाँ पे ऑल टाइम हाई के पास चला गया, वन सेवेंटी टू, एक सौ बहत्तर दिन 25% का गेन मिला है, ठीक है, 25% का गेन मिला है। यहाँ पे फिर से आया है स्टॉक, यहाँ पे 2018 में, 18 में यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आया, फिर यहाँ से पोजीशन बनाए, ठीक है, यहाँ से फिर पोजीशन बनाया, ऑल टाइम हाई तक गया, फिर उसके बाद में सेल किया हम, ऑल टाइम हाई तक गया, फिर सेल किए, 125 डेज में 20% का गेन मिला है, ठीक है। ये सब ऐसा ही ऐसा चलेगा, ये सब ऐसा ही चलता है। यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आया, फिर हम यहीं पे बाय किए, जब यहाँ पे ऑल टाइम हाई के पास चला गया फिर सेल कर दिए। कितना दिन है, 47 डेज 36% का गेन है, ये मिला है ना, मिला है ना। 200 डे मूविंग एवरेज की जब बात करते हैं तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी तो है, ऐसा कोई नहीं कि आपको लॉस हो गया। आप एक चीज़ तो बता दो कि ऐसा ग्रेट कंपनी में आप कर रहे हैं अभी ट्रेडिंग, तो यहाँ पे लॉस आपको हुआ है क्या? लॉस तो नहीं हुआ है ना, प्रॉफिट तो हुई हुआ है ना। तो पेनी स्टॉक में क्यों जाना है जब हमारे पास में इतना अच्छा अपॉर्चुनिटी है, तो पेनी स्टॉक में क्यों हम जाएंगे? 200 डे मूविंग एवरेज में कभी कभी अगर नहीं है बजाज फाइनेंस में, बजाज फिनसर्व में, दूसरे में तो मिल रहा है ना। मैं आपको थोड़ी दिन पहले तो बताया था, हम्म, हनीवेल ऑटोमेशन का नहीं बताया था, जिन्होंने नहीं देखा होगा क्योंकि काफ़ी सारे सब्सक्राइबर अभी जुड़े हुए हैं, उन्होंने नहीं देखा, नहीं देखे होंगे, तो उनको भी मैं बोलता हूँ ना कैसे काम करता है 200 डे मूविंग एवरेज, ऐसे ही काम करता है। क्योंकि जहाँ पे मैं खुद गेन लेता हूँ तो वही तो मैं आपको बताता हूँ, मैं कौन सा आपको और कहाँ से बताता हूँ। यहाँ पे देखिए, मैंने भी यहाँ पे आपको बताया था कि देखिए 200 डे मूविंग एवरेज के पास में फिर आ जाता है। यहाँ पे ग्रेट कंपनी है, लीडर कंपनी है और मार्केट कैप इसका लार्ज कैप है, तो क्या डरने का रीजन है। यहाँ पे देखिए 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आपने बाय किया, यहाँ पे 136 डेज तक इंतजार किए, आपको कितना परसेंट गेन मिला, 41% का गेन मिला, ठीक है। हम कितना परसेंटेज का गेन का हम एक्सपेक्टेशन रखते हैं, 30% का एक साल में। यहाँ पे तो आपको 136 डेज में 41% का गेन मिला है।
यहाँ पे फिर आपने इंतजार किए, फिर ऑल टाइम हाई तक रुके, फिर उसके बाद में कितना परसेंटेज का गेन मिला, यहाँ पे देखिए 55 डेज में 25% का गेन मिला है, ठीक है। फिर यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे बाई करके चले, फिर ऑल टाइम हाई तक गए, तो यहाँ पे 16% का गेन मिला 105 डेज में। तो ये कोई छोटा गेन थोड़ी है मेरे हिसाब से, ये तो मेरे लिए बहुत अच्छा अच्छा अपॉर्चुनिटी है। तो यही स्टॉक तो मैं बाई करके चलता हूँ। आपको क्या लगता है मैं बाई नहीं करता हूँ? मैं जो वीडियो बनाता हूँ आपको क्या लगता है मैं बाई नहीं करता हूँ? मैं हमेशा जो वीडियो पोस्ट करता हूँ उस स्टॉक को बाई करता हूँ, लेकिन मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि आप भी बाई करो। आप अपना, अपना रिस्क रिवार्ड रेशियो देख के आप बाई कीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने लिया 55 डेज में 25% का गेन है, तो अभी भी फिर लिया हूँ, ऐसा नहीं कि मैंने नहीं लिया हूँ, यहाँ पे भी फिर अक्यूमुलेट किया हूँ, ठीक है। फिर चलेगा स्टॉक, फिर मुझे यहाँ पे फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। 200 डे मूविंग एवरेज के पास फिर मैंने बाई करके चला, ठीक है। उसके बाद में फिर जाएगा, फिर देखिए फिर अभी 100 डेज में मुझे 25% का गेन मिलेगा। ये सही गेन मिलता रहेगा। आप लोग का जो दुआ है, आप लोग इतना ब्लेसिंग देते हैं, अच्छा सा मेरे को गेन भी मिलता रहता है, ठीक है। अभी मैंने प्रॉफिट बुकिंग किया है कुछ स्टॉक में, अच्छा प्रॉफिट आता है। हर एक हफ्ते में एक दो टारगेट हिट होता है, तो अच्छा सा प्रॉफिट आता है मुझे, ठीक है। ऐसे ही चलेगा। मैं आपको और एक बताता हूँ। अभी अभी थोड़ी दिन पहले मैंने लिया था हावेल्स में, हावेल्स में भी अभी बहुत अच्छा गेन मुझे मिला है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने 2-3 बार ऐसे ही किया हूँ हावेल्स में। यहाँ पे देखिए छोटा छोटा गेन है। यहाँ पे जब यहाँ पे एक बार आके चालू हो गया दूसरी बार, तो मुझे पता चल गया कि यहाँ पे अच्छा अपॉर्चुनिटी बन रहा है, तो मैंने क्या किया, यहाँ पे बाई किया, ठीक है। यहाँ पे बाई करके चला, ड्राइंग को रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे बाई करके चला तो यहाँ पे सेल कर दिया, 10% का गेन मिला जो कि 17 डेज में, ठीक है। ऐसे ही ऐसे ही मतलब गेन मिलता रहेगा। यहाँ पे सपोर्ट प्राइस है ना, तो ये सपोर्ट है ना, तो ये सपोर्ट के पास में फिर बाई किया, फिर यहाँ पे ऑल टाइम हाई तक मतलब चला गया यहाँ तक, ठीक है। यहाँ पे 29 डेज में 10% का गेन मिला। 10% गेन जब twenty nine percent, twenty nine days में मिल रहा है तो हमें और क्या चाहिए? एफ एन ओ करने का क्या ज़रूरत है? इंट्राडे का चक्कर में पड़ने का क्या ज़रूरत है? ये तो कि मतलब बहुत अच्छा इजी गेन हमें मिल रहा है, तो क्या मतलब दूसरे का चक्कर में पड़ना है, ठीक है। ऐसे ही चलता रहे, रहेगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप हमेशा swingtrade कीजिए, मेरे साथ में रहिए, अच्छा सा गेन आप लेते रहिए, ठीक है। अच्छा सा गेन लेते रहेंगे, हर 3 साल में 2.5 साल में पोर्टफोलियो डबल होगा, ये मेरा वादा है, ठीक है। आप मेरे साथ में जुड़ते रहिए, अच्छा से गेन लेते चलिए। आज के बाद में जो भी stock selection करेंगे आप इसी हिसाब से stock selection कीजिए, आपका कोई भी गलती नहीं होगा। पोर्टफोलियो हमेशा हरा हरा रहेगा, लाल में रहेगा ही नहीं, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको बिल्कुल पसंद आया या तो फिर मोटिवेट थोड़ा सा ये वीडियो से आपको मिला है, ये वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।